हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल यूपी बोर्ड क्लासेस में। बच्चों, काफ़ी लंबे समय से हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे क्योंकि हमारे पास कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो फाइनली हमारे पास ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आ चुकी है और हम अब आपको बताने वाले हैं कि जो रिजल्ट है यूपी बोर्ड क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का वो कब आने वाला है। बच्चों, हम आपको बता, इसमें ये भी बताएंगे कि क्लास टेंथ में और ट्वेल्थ में कितने बच्चे अपीयर हुए थे, कितने बच्चों का पंजीकरण हुआ था और कितने बच्चों ने परीक्षा छोड़ी है और फेल कितने बच्चे हो रहे हैं, ये भी हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। बच्चों, तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हम जितने भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक तीसरे सप्ताह में यूपी बोर्ड का रिजल्ट संभावित है।
अप्रैल के तीसरे।
जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना कि जो आपका अप्रैल है, अप्रैल के थर्ड वीक में आपका जो यूपी बोर्ड का रिजल्ट है वो संभावित है कि आ जाएगा, क्योंकि आपको पता है इसका रीज़न ये है बच्चों, कयास ये लगाए जा रहे हैं कि आपका जो इस बार जो इलेक्शन है वो हो रहा है, इसके कारण आपका जो रिजल्ट है वो पहले दिया जाएगा, क्योंकि जो आपके विद्यार्थी, जो शिक्षक होते हैं बच्चों, उनकी जो इलेक्शन है उसमें ड्यूटी लगाई जाती है। जब ड्यूटी लगाई जाती है तो उनको पहले ही फ्री करने की संभावना व्यक्त की जा रही है, जो हमारा शिक्षा बोर्ड है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है, उसकी तरफ से। तो बच्चों यहाँ पर इस पैराग्राफ में ये कहा गया कि अप्रैल के तीसरे सप्ताह में यूपी बोर्ड परीक्षा का परिणाम जारी हो सकता है। हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की जो परीक्षाएं वो आपकी 22 फरवरी से 9 मार्च तक चली थी और 31 मार्च तक आपकी जो उत्तर पुस्तिकाएं हैं उसका मूल्यांकन का जो समय सारणी है वो निर्धारित की गई है। बच्चों हम आपको बता दें कि इसमें क्या-क्या है, तो इसको पढ़ने से पहले हम, मैं आपका निच, इसका निचोड़ बता दूं। बच्चों क्लास टेंथ में जो आपके विद्यार्थी सम्मिलित हुए थे वो 1.76 हुए थे, यही इसमें बताया गया है। 1.76 करोड़ जो विद्यार्थी हैं वो अपीयर हुए थे। इसी प्रकार जो आपका क्लास ट्वेल्थ था उसमें 1.25 करोड़ विद्यार्थी अपीयर हुए थे। और जो आपका मूल्यांकन केंद्र है, तो जो आपके क्लास ट्वेल्थ के लिए जो मूल्यांकन केंद्र की संख्या बनाई है वो बच्चों आपके सेंटर बने हैं एक सौ इकतीस। एक सौ इकतीस जो सेंटर है उन पर आपकी क्लास टेंथ की परीक्षाएं, परीक्षाओं का जो मूल्यांकन है वो किया जा रहा है। और आपका जो ट्वेल्थ क्लास की परीक्षाओं का मूल्यांकन है वो आपके 116 सेंटर पर किया जा रहा है। अगर हम बात कर लें कि आपकी जो पंजीकृत संख्या थी बच्चों की, जो विद्यार्थी थे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में, उसमें लगभग 55 लाख से ज़्यादा बच्चों जो थे वो विद्यार्थी जो थे वो आपके पंजीकृत थे। जबकि अगर हम बात कर लें थ्री लाख, जो 3 लाख प्लस हैं बच्चों, लगभग 3 लाख से ज़्यादा बच्चों ने आपकी परीक्षाएं छोड़ी हैं। बच्चों अगर हम बात कर लें कि इसमें जो आपका मूल्यांकन का जो डेट निर्धारित की गई थी वो आपकी 16 मार्च से 31 मार्च तक आपका जो मूल्यांकन है उसको हर हालत में फिनिश कर दिया जाएगा। उसके बाद में क्या होता है बच्चों, 31 तक आपका मूल्यांकन हो जाएगा। उसके बाद आपका जो स्क्रूटनी है उसका प्रक्रिया चलेगी और स्क्रूटनी के तुरंत जस्ट बाद में ही या उसके पैरेलल में ही आप कह सकते हो कि आपकी जो मार्क्स फिलिंग की प्रक्रिया है वो चालू होगी।
तो इस हिसाब से जो आपका रिज़ल्ट है वो आपके जो अप्रैल है, अप्रैल के third week, third week of April, आपके अप्रैल के थर्ड वीक में आ सकता है बच्चों result, third week of April. अगर हम बच्चों बात कर लें कि थर्ड वीक कब होगा, तो थर्ड वीक कब हो सकता है आपका, लगभग 20 से आपका बच्चों 26 या 27 अप्रैल के बीच में आपको आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है। और बच्चों आपका जो रिज़ल्ट है वो आपका यूपी जो माध्यमिक शिक्षा परिषद की वेबसाइट है उस पर आएगा और लगभग ये दोपहर में ही रिलीज़ होता है हर बारी बच्चों, तो इस बार भी लगभग 12 बजे से बाद ही होगा। पहले बच्चों क्लास टेंथ का आता है रिज़ल्ट, उसके बाद में आपका लगभग आधे घंटे बाद आपके क्लास आधे घंटे से या फिर 20 मिनट के बाद में आपका जो क्लास ट्वेल्थ है उसका रिज़ल्ट वो प्रकाशित कर देते हैं। तो बच्चों आई होप आपका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आने वाला है। अगर बच्चों आपको ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कर दीजिएगा और आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो बच्चों इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बच्चों हम इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.